सर्डीकायल जी सार्यानू नानी दा टेस्टी खाना चैनल दिखन वाले सारे ही सरोत्यां दा सी जी आयें कर देयां आज दा डेली एक बहुत टेस्टी ते यमी रेशपी लेके आएं हां जो है पालक धे मटर दी रेशपी सर्दियां दा मौसम ओंदे ही पालक भी और मटर भी बहुत फ्रेशली ते बहुत इजली अवेलिबल होने स्टार्ट हो जान देने पालक मटर दी एर एसप अगर तुसी एक बार कार विच ट्राइक कार ली यकीन मन्योकार दे सारे मेंबरेनों बार बार मंगन गे ता इदेली तुसी की करना है दो तो तिन चमच देसी की दे पैन दे विच गरम कर लेने ने या कडाई दे विच थोड़ा जीरा अद्दा चमच दे करीव चटक लेना है तो उस तो बाद सब तो पहला एक पूरी जड़ी गंडी हैगी अगर शोटी है ता एक ज़ादा बड़ दे विच तुसी यदी पेस्ट बना के नहीं पाऊंगे जी नहीं तो नीचे स्टिक होन लागे जन दी है ते लसन पान तो बाद जदो तुसी अदरक नों हलका जा ड्राय रोस्ट या कैलो की ओल दे विच रोस्ट कर लेने उस तो बाद प्याज ते फेर हरी मेर्ज पाके न चंगी तो रखे ना पून लेनी है ए वीडियो असी तो नों शॉटकाट वे ना दिखा आ रहे हां सिर्फ मेन मेन स्टैप एस करके ए ना सोचे की असी नाल दी नाल वान वाई वान चीज़ां पा रहे हैं असी नों पून अंते जिनना दो तो पांज मिनट ता टाइम लग असी ना ही सानू लग गया है लेकिन सिर्फ तो हड़ा जादा टाइम भी ना वेस्ट होवे और तो आनू रेस्पी भी पूरी मेल जे इस करके असी नों स्किप करके दिखा रहे हां ए दे विच जदो आपा प्याज पालेया हरी मिर्च पाली थोड़ा उनू रोस्ट कार ले सेम गैंस ते टाक देना है एस तरह करन नाल जड़े अपाय दे विच मसाले पाएने या मटर पायाने ओ नालेता नमक दे विच चेंगी तरिके ना पक जेगा इजीली और शेती पकेगा दूसरा ओ बहुत जादा सौफ्ट हो जेगा ते पानी रिलीज कर देगा जी देना त जादा या सबजी गैंस दे विच या फेर कडाई दे विच नीचे नहीं लगेगी औस तो बाद बाद ए जड़ी थोड़ा कुट्या होया तनिया पाओडर तोड़ा करदा बने अ होया झीरा पाओडर थोड़ा पापामागे गर्मसाला येवी अपना करदा बने hatte थोड़ वन बाई वन पाके सबजी दे विच अल्रड़ी मॉस्चराइजर है क्योंकि असी सबजी सिमते पकाई सी थोड़ी दे रेनों कुक करांगे ते फेरे दे विच फ्रेशली वाश्ड चॉप्ड जिड़ा हैगा पालक पादांगे पालक दी जि मैं गल करां ता करीब जड़ी है अद्धी अपा गुट्टी लई सी पालक दी ते मटर अपने हैगे या पॉनी की कटोरी ठीक है जी तो उसी चाहो इन्हों जादा भी बनासा देओं काट भी बनासा देओं जिनना तो हनों चंगा लगे ते उस अकॉर्डिंगली इन्हों पासा कदेओं ठीक है पालक ते मट तेस्ट ब्लेंड हो जादा वधिया लाग देने पालक पांतों बाद असी नूँ दो तो तिन मिनिट दे लई सिम गैंस्ते अगें टाकता सी तांके पालक तो पाफदा काम करे ते पालक दी जड़ी स्टीम है कि जो दो बंद खिता व्या ओ मटर दी सब्जी दी विच इमर्ज होके नीचे अपने सब्जी पाक दी रहे उपर अपना पालक सॉफ्ट होजे मलाइम होजे थोड़ी देर बाद तुसी देखोंगे सारा पालक जड़ागा स्क्वीज हो गया है सब्जी एदा भिल्कुल थोड़ी जी लगन लगजेगी तो अनू तुसी लगाता रहे नू च जुरूरत नी क्योंकि पालक दा अपना ही पानी बहुत जादा हुंदा है सो एदे विच यह पक जेगा उस्तो बाद तुसी एदे विच थोड़ा जबेसन पाना है वेसन पाना थे तिन कारण ने ते काफी इंपॉर्टन्ट है पहला कारण एए कि ए तो अड़ी सब्जी न ते बिल्कुल अच्छे तरीके ना ब्लेंड हो जेगी तुसी ए त्यान रखना है कि वेसन पान्तों लगा तरहनों हलांदे रहना है वेसन भी तुसी स्प्रिंकल करके दा चमज नाल पाना है सो देट की कथा ते गंड़ना वांजे ते ओनी देर तक अच्छे तरीके नाल हल लगेगा फिर तुसी थोड़ी जी मखनी एदे वी चिक कचमच पा दे नहीं है अगर तो अड़े कोले मखनी अवेलिबल नहीं है वाइट बटर है तो तुसी एदी थांते थोड़ी जी क्रीम भी पा सक देओ एदे नाल भी एहे बहुत भी मेल्टिंग टेक्स्चर तो देखे देखे हो आज जो हो अपना लांच कंप्लेट करके लेके ओन गए उस्तो बाद असी एदी प्लेटिंग किती है नानी दा टेस्टी खाना चैनल दे उत्ते अगर तो नू साधीर बनाएगी एह रैस्पी अच्छी लगी है ता प्लीज चैनल नू सब्सक्राइब शेयर करें तांके होर पैन परावी इस तरह दी रैस्पी बना के कर ट्राइ कर सकन ते उन्हें नू भी काफी ज़दा है पसांदा दे बाकी पालक सरदियां दा मौसम होन करके सानु सारा नू खाना चाईदा है एदी जड़ी तासीरा थोड़ी गरम हुंदी है सो इस करके हर एक इंसान एक दिन दे विच दो सो ग्राम पालक ले सकदा है चाहे उन्हों परांठें दे रूपच चाहे साग दे रूपच चाहे दसबजी दे रूपच या जूस दे रूपदे विच इस सारियां ही रैस्पी पालक दियां सी चैनल दे पाईयां हूँ याने मिल दे हैं कल किसे नमीरा स्पीदे नाल सानुदो इजाजत तत्तक ली सस्रीकाल.